प्रीविएस वीडियो में हमने पढ़ा सजीव सजीवों के लक्षन और उनकी कारप्रणानी के बारे में अब हम पढ़ेंगे जैव विविग्ता या बायो डाइवर्सिटी किसे कहते हैं हमने देखा संसार में भाती-भाती के जीव जन्तु निवास करते हैं भाती-भाती के पेड़-पौधे भी हम देखते हैं बहुत ही आश्चरेजनक जीवों को भी हमने देखा आप सब बहुत इस तकनीकी जमाने में बहुत अच्छी तरह से सारे लगभग जीवों से परचित हैं संसार में असंखी जीवों की जातिया हैं कुछ तो खोजी जा चुकी हैं और बिभिन जीवों के बीच चंसार में पाई जाने वाले बिभिन जीवों के बीच पाई जाने वाली बिविद्टा पाई जाने वाले बिभिन जीव भाती-भाती के जीव हैं और उनके बीच भी पाई जाने वाली जो बिविद्टा है उसार बिभिन जीवों को हम जय विविट्ता यह पिटा दो नंबर के कॉश्चंस में आते हैं परिभाषाइब अगेरा तो जैसा कि आप सब चित्र में देख रहे होगी किस प्रकार के संसार में भाती-भाती के केजीन पाये जाते हैं ठाक में इस प्रकार के जीव पाये जाते हैं उनके लक्षण भी बिन्निबिन्नि प्रकार के होते हैं कि आप छाहें अगर यह कोर्म जो कोस्टे से प्रफावशाली हो है और चुकि हम बायों के स्टूडेंट से तो बिना डाइग्राम के हमारी जीव इज्ञान कंप्लीट नहीं होगी आपको डाइग्राम बनानी की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से करना तो जैविवित्ता यह देखो संसार में पाई जाने वाले भाती-भाती के जीव हैं यह शो करते हैं अगर हम बहुत डीप जाएं तो हम देख रहे हैं यहां पर एककोश्की जीव भी है समुद्री जीव भी है अलग-अलग बाती-बाती कीट पतंगे भी हैं बाती-बाती के छोटे-छोटे प्लांट भी हैं कुछ ऐसे भी पौदे हैं जो बिलकुर सूख्ष्व जीव का जयादा महत्व है और कयो जीव का महत्व कम है यहां पर इतना बढ़ियां पारिस्तितिक तंत्र ह्थापित है कि हर जीव का अपनमन. अच विशेश महत्व है रसोई के खाने का सामान एक्सेट्र एक सांसारण में क्या करते हैं घर में रखते हैं लेकिन आप यह बता ओएक यह, एक ही कम्रे में सारा सामान, डंक कर देते हैं क्या आप लोग indeed अपने घर की वस्तूओं को विवस्तित रखते हैं ताकि हम उसको रोजमर्रा की जिंदिकी में विवस्तित धंग से उपयोग कर सकें उनको आसानी से पहचान सकें साथ हम भी खुद भी उसके साथ विवस्तित रूप से चल सकें उसी प्रकार से जब हमको यह पता है कि संसार म अध्यांपस्ता देज हैं कि एक साथ रखना बहुत असंबव कारे हो गया हमें, एक साथ रख करके उनका अध्यां नहीं कर सकते तो अध्यां को सरल वनाने के लिए हमने क्या किया? वर्गी करण की आवस्कता महसुस हूएॉ वर्गी करण की पूर्व में अरस्तु ने इनको एनीमा और एनीमा में रख दिया था और सबसे पहले वर्गी करण में क्या किया गया था कि जो जीव जगत है उसको दो भागों में बाट दिया गया था इस वाइज इस पॉंचिन अगया था हुआ ह। तो उन नें क्या किया जीव जगत जो है उसको मोठे तोरपे दो भागों में बाट दिया कराणी जगत उनने दो भागों में उसको बाट दिया प्राणी जगत और बनसपती जगत मोठे तोर पे रही बित है बहुढ तो Overall यह विज्ञान में एक शाखा वर्गी की का उदय हुआ अनेक विज्ञानिकों के सातत प्रयास के दौरान वर्गी का उदय हुआ जिसको इंगलिश में बोला गया टैक्सो नॉमी अब वर्गी की से आप क्या समझते हैं अगें यह कॉश्चन आपको लिखने आ सकता है एक्ज विविन्न जीवों को उनकी समानतां और चोटे बड़े विविन्न समूवों में विभाजित करना उनका वर्गी करण कहलाता है पहला point तो यह clear हो गया कि वर्गी करण किसे कहते हैं पिर तथा जीविज्ञान की वह शाखा जिसके अंतरगत जीवों के वर्गी करण का अध्यन किया जाता है बिल्कुल ध्यान दीजिए यह objective type questions में भी आ सकता है जीविज्ञान की वह शाखा जिसके अंतरगत जीवों के वर्गी करण का अध्यन किया जाता है वर्गी की कहलाती है यानि वर्गी की वह शाखा हो गई जीविज्ञान की जिसके अंतरगत हम जीवों के वर्गी करण का अध्यन करते हैं सबके आप नोट्स बनाना हैं बच्चों बिलकुल भूलिएगा नहीं आपके नोट्स कम्प्लीट होना चाहिए अब यहां पर वर्गीकी का एक सिंपल खाचा खीचा हुआ है कि जैसे हमने वर्गीकी में मोटे तोर पर यह हमाई वर्गीकी की शाखा हो गए और यहां पर हो गए जगत मोने रा थोटे एक कोश की जन्तूओं को रखा यह प्रोटिस्टा उनसे थोड़ा ज्यादा एडवांस हो गए तो वो प्रोटिस्टा में आ गए फिर एक शाखा निकल गए जिनने प्रकास संचलेशन की क्रिया चालू कर दी स्वयम से भोजन बनाना चालू कर दिया वो आ गए प्ल की शाखा और सड़े गले जीवों पर सड़े गले म्रत कार्वनिक पदार्थों पर उगने लगे उनसे भोजन करने लगे इनमें खुद का कोई पोशन सिस्टम डैवलप नहीं हुआ तो यह बन गए पंजाईय कबग तो इस प्रकार से मोटे तोर पर यह वर्गी कृतिन को क करेंगे अब वर्गी करण का जो अध्यन का जो श्रेज आता है अनेक व्यज्ञानिकों ने समय समय पर प्रयास किये लेकिन मुख्य रूप से एक व्यज्ञानिक थे जिनका नाम था केरोलस लीनियस बिल्कुल मत भूलिएगा वर्गी की के पिता केरोलस लीनियस याद रखिए वच्चों बिल्कुल यह बहुत इंपोर्टन्ट है और मैंने इनकी पे केहां लगाय हुई है केरोलस लीनियस नाम के जो व्यज्ञानिक थे उन्होंने वर्गी करण की द्वी नाम पध्धिती दी नाम पध्धिती उसमें एक नाम पर्टिकुलर उसके वन्ष का और दूसरा उसकी जाती का होता था इसके बारे में भी हम आपसे आगे की वीडियो में पूरा डीटेल अध्यन करेंगे तो यह केरोलस लीनियस है जिन्होंने वर्गी करण की पधिती का इनको जाता है अब है वर्गी करण विज्ञान और व्यवस्था बढतब्याबाु में आपका अगला पॉइंक है किस्ट कार से वर्गी करण को जाता है कैसे उसमें व्यवस्था दी जाती है उसके बारे में हम समझिगुल लीनियस बारинки सिस्टम को बताया और उन्होंने उनके इस प्रयास से अभी अध्यन करना सुविधा जनक हो गया इनका अगर हम देखें तो दो संस्था इस समय वर्किन में हैं एक है इस संस्था जो है यह पादपोक से संबंदित वर्किकरण नामकरण और उनसे संबंदी नीमों का प्रचार प्रसार करती है और उसके वारे में अध्यन करती है दूसरी संस्था है आईसी जेडेन इंटरनेशनल कोड आप जोलोजिकल नॉमन क्रिचर अर्था प्राणी जगत जन्तु जगत के बारे में यह संस्था नाम वर्गिकरण पहचान विकास का अध्यन करती है यह वाली यह दो को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है और इनके फुल फॉर्म भी याद रखना है और केरोलेस लीनियस ने सब्रतम जैसा कि मैंने पहले बताया द्वीपद नामकरण पध्धिती को प्रस्तुत किया और उनकी जो पुस्तक यह पूची जाती है कभी-कभी आपसे कॉश्चिंस में कि उनके द्वारा लिखी पुस्तक क्लासिफिकेशन तो किसी भी जीवधारी को हमने किसमें तो लक्षणों पह्चान पर पहकोहनान अन्यों के वगण करती हैं यह वर्डότε बिझ्ञान इन दो शाखाना को सा रूपित करता है नांवली निरूपित करता है इसी वी जीविधारी का इस प्रत्वी पर जीविज्ञान से सम्मंधित उसका जय विकास पारिस्थितिक तंत्र पर पढ़ने वाले प्रभाव का अध्यन यह जो है वर्गी क्यान के अंतरगत किया जाता है मतलँ पूर्ण रूप से वर्गी कृत करना नामकरन करना उसके जय विकास का अध्यन creator करना इस जीविज्ञान में सब्स्थिक तंत्र में क्या महत्त्र है इस सब्सक्रीकर ऊंट्र जेशन आधा जाता है इसके बात हम देखें नाम करन अब किसी भी चीज के नाम करन मतलब हर किसी का नाम दिया जाता आपका भी कुछ नाम है मेरा नाम है हर लिविंग बींग का नाम है यहां तक कि हमारे यहां जो पशु बगर हैं उनके भी नाम दिये गाए बैल हाथी घोड़ा कुट्टा तो लेकिन य नाम होना चाहिए जो चाहिए हम किसी भी देश में जाएं किसी भी परिवेश में वहां पर यह नाम रहा आए तो इसलिए क्या वशकता महसूस की गई कि जन्तूओं को पाधपों को अध्यन की सुविधा की द्रिश्टी से उनका एक सर्व मान्न नाम देने की प्रक्रिया चाहलू हुई जिसे कहते हैं नॉमनदब उसमें है साधारणना नाम क्यों है जो किसी छेतर विशेष में होते हैं हवसिस्पेरो यह चुडिया का इस पर्टिकुलर जन्तु का नाम हर जगह बदल रहा है तो यह नाम सर्वमान नहीं हुए इसके बाद फिर क्या आया कॉंसा कॉंसेप्ट आया वैज्ञानिक नाम रखने का कि इनका साइंटिफिक नाम लिखा जाए तो शुरू में क्या किया बहुपद नाम करण हुआ मल्टिपल और बहुपद नाम करण मतले उसके पूरा लक्षन देते हुए उसका नाम तो यह नाम जो होता था बहुत बड़ा होता था और अद्धिन के सुधा की दृष्टी से जो था वो संभव नहीं था बार बार इतना लंबा नाम लेना आसान नहीं होता तो फिर से एक वर्गी करण के आवशक्ता महसूस हुई जिसको कहते हैं द्वीपद नाम करण या बाइनॉमियल नॉमनक्लेचर बाइनॉमियल नॉमनक्लेचर याने द्वीपद नाम करण बाइन दो शब्दों से इनका नाम करण कर दे और उस इंडिविजल जीव की पहचान हम कर सके यह देखिए आप यह क्लासिफिकेशन के सारे स्टेप्स हैं जो की बढ़ते हुए करम में बोल दें और आप घटते हुए करम दोनों में कह सकते हैं सबसे पहले आए गया एश्पिशीज फिर जीनियस फैमिली ओडर प्लास फाइलम और किंग्डम इसके बारे में हम आपको नेक्स वीडियो में अध्यन करेंगे अभी हम आपको एक छोटा सा ट्रिक बता रहे हैं जिससे आप याद कर सकें कैसे आप उसको अध्धन के सीरियल ओडर को याद करके रखेंगे सबसे पहले आते हैं हम जगत ज़ो जव जेव जगत दो भागों में बटिए पादप जगत और जटू जगत को सम्धा याने फाइलम कहा गया और दिवीजन पादपों के लिए किया गया और जंतूओं के लिए फाइलम या संघ कहा गया क्लास में आते हैं इनके और कौ से हैं इनकी फैमिल्य कौन सी है इनका attendance कौन सा है और लास्ट में उनकी जाती है इसकी कौन सी है तो हमेशा यह याद करने में बच्चों दिक्कत जाती है शुरू-शुरू में तो आप एक बहुत छोटा सा फॉर्मूला में लिखके लाई हूं इससे आपको पूरा याद हो जाती हूं दिड किंग फिलिप कम ओवर फॉर ग्रेट स्पगेटी क्या फॉर्मूला आप याद रखेंगे दिड किंग फिलिप कम ओवर फॉर ग्रेट स्पगेटी तो दिड का हम चैलेंगे किंग का के फिलिप का पी एच कम का सी ओवर का ओ एफ पॉर का ग्रेट का जी और स्पगेटी का एस यह पूरा ओर उसी हिसाब से हो जाता है डिवीजन, किंग्डम, फाइलम, क्लास, ओर्डर, फैमिली, जीनस और इश्वशीज ये बच्चो आपको बहुत अच्छे से याद करके अभी से रखना हैं ताकि हम अपने नेक्स्ट वीडियो में नॉमन क्लेचर सिस्टम को आपसे डिसकस कर सकें ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में जब आपको पढ़ाएंगे नॉमन क्लेचर और इसका सिस्टम तो आपको अच्छे से समझना है